ह्टी स्मार्ट कास्ट आत्माओं की तो एक अपनी दुनिया होती है फिर वो क्यों आती है हमारी दुनिया में हमारी जिन्दगी में क्या वो हमारी दुनिया में हम जीते जागते इंसानों को सिर्फ दहशत सदा करने आती है आखिर वो कौन सी दुनिया है जहां से वो आती है और जहां हमारे लिए सिर्फ नफरत ही नफरत पलती है या फिर आत्माओं की इस खौफ और नफरत के पीछे कोई मासूम पहलू भी छिपाओ सकता है अगर हम जीते जागते इंसानों में अच्छे और बुरे दोनों पहलू है तो जाहिर है कि आत्माओं में भी ये दोनों पहलू होने चाहिए पर क्या वाकई ऐसा है क्या आज तक किसी ने आत्माओं के मासूम पहलू को भी देखा है ये सवाल जितना चकित कर देने वाला है इसका जवाब उतना ही मुश्किल है मैं डॉक्टर नागर पेशे से मनुवाई ग्यानिक और पैशन से हुमन माइंड का फैन हर बार आपके पास लेकर आता हूँ मुझ से मिले कुछ लोगों की आपपेती कुछ घटना है जिने सुनकर हम सोचने पर मजबूर हो जाते हैं आज हमारे साथ हैं उत्तर प्रदेश की सौम्या व्यास और वो सुनाएंगी अपने साथ घटी एक सची घटना जिसमें उन्होंने कुछ खो कर कुछ पा लिया और जिस घटना ने उन्हें एक ऐसे दो राहे पर लाखडा कर दिया कि वो समझ नहीं सकी कि उन्हें खुश होना चाहिए या दुखी पर आखिरकार वक्त के साथ उन्होंने सच को सुईकार ही कर लिया शायद राहूल ब्रिच कॉर्पेशन में काम किया करते थे कई साल पहले उस छोटे से कस्पे में बन रहे एक ब्रिच के सलसिले में उनका वहाँ ट्रांसफर हुआ था बार-बार के इन ट्रांसफर से पढ़ाई खराब नहों इसलिए हमने अपनी बेटी इती को हॉस्टेल में डाल रखा था मैं एक बार फिर से प्रिगनेंट थी तो उस छोटे से कस्पे की शांत सी लाइफ बड़ी अच्छी लगती थी पर प्रिगनेंसी आगे बड़ी तो मुझे कुछ अजीब सा फील होने लगा नहाने के बाद ताजगी आई है साइट पर इतनी धूल होती है ना कि अरे हाँ सौमिया तुम कुछ कह रही थी राहुल पिछली कुछ तिनों से घर साफ रहता है बर्तन बिल्कुल चमकते रहते हैं तुम औरते भी ना नौकरानी ठीक से काम करे तो मुश्किल ना करे तो भी मुश्किल चंदा आये तो काम करे ना वो तो हफते भर से नहीं आई अरे बीबी तुम आराम करती होंगी ना तब तुम्हें बिना डिस्टप करे काम करके चली जाती होगी तुम भी ना यार राहुल ने उस समय तो बात टाल दी पर फिर एक संडे को राहुल राहुल कुछ सुन रहे हो? अरे हाँ, चंदा बातरून साफ कर रही है चलो, अब खुद देख लो चंदा साफ कर रही है या कोई और देखो, साफ है ना उफो, तो साफ करके चली गई होगी यार तुम मेरी बात पर विश्वास क्यों नहीं करते और मैंने कित्ती बार राहुल को वो सब दिखाने की कोशिश की पर यकीन करने की बजाए वो मुझे डॉक्टर के पास ले गए सामया, everything is normal पर क्या है कि आप अपनी पिछली प्रेगनेंसी में फैमिली के साथ थी ना मतलब आपके साससुर भी आपके साथ थे पर इस बार आप अकेली है खास कर जब राहुल काम पे चला जाता है तो आपके पास सुक दुक बाटने के लिए कोई नहीं होता न घर में सारे दिन अकेले रहने से स्ट्रेस हो जाता है प्रेगनेंसी में राहुल, आप अपने पेरेंस को बुलवा लीजे जल्दी से, इनका मन बहल जाएगा, I am writing a prescription for her ये दवाय टाइम पे ले लो, trust me सब कुछ ठीक होगा, she will be fine और उन्होंने मुजफर नगर से माजी और बाबुची को बुलवा लिया बहू, तु चिंता मती ना कर मैं सारा काम संभाल लूँगी तू बस मनने एक सुन्दर सा पुत्ता दे दियो पर जैसे ही माजी ने खाना, बर्तन और सफाई के काम संभाले मुझे कुछ और ही फील होने लगा लगता था जैसे जब मैं सोती हूँ तो कोई मेरे बदन की मालिश कर रहा है कौन कौन है वाह पर वाह कोई नहीं था बस बिस्तर पर किसी के बैठने के सिलवटे किसी के होने का एहसास दिला रही थी और एक दिन तो जब मैं नहा कर आई तो जैसे कोई मेरे बाल सवारने लगा कौन है? कौन है? बोलते क्यों नहीं कौन है यहाँ कौन था प्भू? पदा नहीं बोल ना बभू? कौन था यहाँ? कुछ पता नहीं पर उस ते मुझे चुआ उस दिन के बाद कुछ तिन तो सब शांत रहा पर एक दिन अचानक मुझे आवाज सुनाई थी दीदी एई दीदी कौन? कौन है वाहाँ? कौन हा तुम? सुमन सुमन? क्या चाहती हो तुम? मुझे दिखाई क्यों नहीं देदी? क्यों मेरे पीछे पड़ी हो? हम हम पीछे कहां बड़े हैं दीदी बस सेवा करने आए हैं आपकी क्या चाहिए तुमें? हमे हमें कुछ नहीं चाहिए आपके पेट में बच्ची है तभी आपकी सेवा कर रहे हैं हमें हमें मना न करिये दिदी उसकी मीठी आवास सुनके जैसे मेरा डर कहीं चला गया और बस फिर वो रोज बड़े प्यार से मेरे पैर दबाती मालिश करती सर में तेल लगाती जैसे मेरी कोई सहेली हो अब घर में सब शांथ हो गया था क्योंकि मैं किसी को नहीं बताती थी उसके बारे में पर एक दन सुन राउल एक बात तो मनने सोची न कि बहु को छोरा होगा कि छोरी जो होगा अच्छा ही होगा तुम मती न बोलो इस मामले में एक छोरी पहले से ही है, छोरियों की लाइन ना लगानी गर में, अरे चिता में आग देने वाला चाहिए कि नहीं, राहूल, तो अभी जा डॉक्तर के धोरे, और वो क्या के वे है, वो सोनोग्राफी करा ले बहु की, और सोनोग्राफी से पता चला कि मेरे पेट में पेटी प क्या बोल रहे हो आप, बावडी, छे माईने हो लिये गरब के, मर जाएगी थरी भू, मरेगी तो वैसे भी, एक और छोरी घर में लावेगी, तो मैं खुद गला दबा दूंगी उसका, और तब ही अचानक, अलमारी के ओपर से ट्रंग गिरा, सीधे माजी के ओपर, अरे मा कुछ नहीं होगा, अमा को, अमा तुम्हें कुछ नहीं हो लिए गुगा, अमा, अमा, समालो, अरे बाबा, दूरी रहो, बचा, और कुछ तिनों बाद चब माजी हॉस्पिटल से लोटकर घर आई, तो सब कुछ फिर से ठीक होने लगा, सुमन पहले की तरह मेरी सेवा करने लगी, पर एक दिन माजी ने फिर से वही जित पकड़ ली, समझने की कोशिश करो, अमा, एक बार आपने अबोर्शन की बात की थी न, तो आपका इतना बड़ा अक्सिडेंट हो गया, और अब आप फिर से, खाना खा लीजे माजी, ना खारी में, भुक की जान दे पर छोरी नार ने दूँगी इस घर में उन्हें अंजल छोड़े चार दिन हो गये थे, तो सब को जुकना पड़ा ठीक है अमा, जैसी आपकी मरसी, लेकिन आप खाना खा लो, प्लीज अमा, अनका दाना मूं में टाल लो अमा, मैं कल ही ले जाओंगा सोमिया को हॉस्पिटल कल सुभा हॉस्पिटल जाना था, और रात को मैं अपने कमरे में बैठी सिसक रही थी, सुमन की आवाज भी नहीं सुनाई दी, जैसे वो भी मेरी बेटी की मौद का दुख मेना रही हो, पर तभी माची की कमरे से उनकी चीखे सुनाई दी चोड़ दे, चोड़, माची, माची, माची चोड़ दे, बोड़े, बोड़े तू, क्यो मेरे जान लेड़ चावे है, बीटी है तो जान लेगी तू, बेटी की जान लेगी, अरे बचा आ, बचा लो कोई है, तुझे पता भी है, तुझे पता भी है, अब ले जान, ले जा यो कला जबाव है मारा क्या हो अमा? अमा कोई भी तो नहीं है अमा क्या हो गया अमा? सुमन किसी को नहीं दिखाई थी पर उस दन पहली बार मैंने उसे अपनी आखों से देखा माँची की चाती पर सावार उनका कला दबोचे छोड़ दे सुमन सुमन छोड़ दे इने बचाई नहीं दीदी जब तक बिट्या का जन्ना होगा हम इसे नहीं छोड़ेंगे और ऐसा ही हुआ इलाज कराया तांत्रिक ओज़ा बुलाया अम काली कपाली दी स्वाहा अम स्वाहा एई छोड़ दे छोड़ दे पिशाशिनी छोड़ छोड़ नहीं छोड़ेंगे हम नहीं छोड़ेंगे उसी तरह तीन महीने बीद गए और मैं एक सुन्दर सी बच्ची की मा बनी और तब सुमन ने मा जी का गला छोड़ा पर इतने दिनों में शायद उन्हें अपनी गलती का हैसास हो चुका था मैंने उन्हें खुद बच्ची के साथ खेलते देखा अले ले ले आहा कैसे सुन्दर लागे रे बिल्कुल रावल पे गई दिखे वैसे ही मुस्कुरावे है चल थारे को इस पर प्यार तो आया कोई प्यार वार नाया किसी दिन मेले में छोड़ दूँगी इसको धूंते रहे हो सब के सब हाँ मैंने सुना तो मैं काम गई मैं भाग की गई और उनकी गोच से बच्ची को छीन लिया उस रात मुझे कई दिनों के बाद सुमन फिर दिखाई दी वो चुप चाप कोने में खड़ी थी लेकिन बहुत ज़्यादा कुस्से में और अगले दिन चब मैं उठी तो बच्ची मेरी बगल में थी पर माजी गायब थी राहुल राहुल बाबुची माजी पता नहीं कहां चली गई कहां चली गई थी अम्मा पूरे घर में ढूंडा कहीं नहीं मिली ये क्या कह रही हो सुम्या तुम ऐसे कैसे जा सकती है वो कहीं भी हमने सारे घर में ढूंडा सारे शहर में ढूंडा पर उस दिन के बाद माजी कहीं दिखाई नहीं दी और ना ही सुमन जब किसी को कुछ समझ में नहीं आया तो उन्होंने गाँवालों से इस सब की वजह जानने की कोशिश की और तब उन्हें जो कुछ सुनने को मिला उसके आगे किसी की कलपना भी नहीं जाती बहुत पुराना बात है सहाब ए कुनों सौ टेड़ सु घर रहा होगा एगाम अच्छा खेती बाड़ी रहा सब खुसाल रहा एगाम सब बढ़िया चल रहा था पर जाने का भाईल जैसे कुनों का नजर लगा ऐसा है जा फैला पूरा इलाका म कि चानवर की तरह मरे सब लोग ऐसा कोई घर नहीं दिखा जिसमें से दो चार लास ना निकला हो सहाब इगरमा भी सुमन रहत रही अपने मरत के साथ पहली बार पाउं भारी रहा उसका पर है जा उहों को नहीं छोडा सहाब बेचारी दो तीन दिन में ही हड़ी कर ठाचा बन के रह गई और बस मानों बेचाली सुमन मौत के सामने देखकर बस यी बोली रही की हम मर जाएं तो जाएं पर हमरे बचवा को बचा लिए पर बैद हकीम कच्छू ना कर सके सहाब कच्छू ना कर सके और चार ही दिन में सुमन ना रुके पेट का बच्चा दोनों खदम हुई गए बहुत तर्द भरी कहानी थी सुमन की पर क्या सुमन की बच्चे के लिए चाहा इतनी बड़ी थी कि बरसों बाद जब उस घर में सौम्या गर्बवती हुई तो सुमन की ममता फिर जग उठी और सुमन की आत्मा सौम्या की बच्ची को बचाने के लिए कुछ भी करने को तयार हो गई किसी की जान लेने को भी सवाल है कि क्या ममता की जड़े इतनी गहरी हो सकती है कि वो जीवन जाने के बाद भी न तूटे जब आप ठूड़िये मैं भी तायार रहूँगा आपके लिए एक नई घटना लेकर जिसे सुनकर सौम्या की तरह आप भी कह पड़ेंगे और आखरी बात सांसें बहुत कीमती होती है क्योंकि कोई इन्हें कभी भी रोक सकता है आप सुन रहे हैं HD स्मार्ट कास्ट और ये था फीवर एफेम प्रोडक्शन प्रेच्टी स्मार्ट कास्ट